तो आइए दोस्तों, आज के इस वीडियो में देखते हैं धरती पर घटी नौ अनोखी घटनाएं, यानी कि top nine most dangerous natural phenomena in the world. इसलिए वीडियो को बिना स्किप किए पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। नंबर वन, नेट्रॉन झील। तंजानिया की बेहद खतरनाक झील का नाम नेट्रॉन लेक है। कहते हैं कि इस झील के पानी में रहस्य है, जो भी इस पानी को छूता है वो पत्थर बन जाता है। तंजानिया की इस झील के काफी दूर तक आबादी नहीं है और कुछ लोग इसे जादुई पानी मानते हैं। हालांकि इस झील के पानी के पीछे एक साइंटिफिक कारण है। दरअसल झील के पानी में भारी मात्रा में सोडियम बाइकार्बोनेट होने के कारण ये अल्कलाइन है और ये वही सोडियम बाइकार्बोनेट है जो कभी इजिप्ट में ममीकरण के लिए यूज किया जाता था। यहाँ के पानी का पीएच 10.5 जितना अधिक है। इसके साथ ही पानी में अमोनिया और अल्कलाइन की मात्रा भी एक जैसी है। ये उन जानवरों के लिए एक प्रिजर्वेटिव की तरह काम करता है जो इस झील के पानी में मर जाते हैं। उन्हें ये पानी मूर्तियों में बदल देता है और इसी कारण से यहाँ शव कई साल तक सुरक्षित रहते हैं और इस झील के आसपास पशु पक्षियों के शव बड़ी मात्रा में दिखाई देते हैं। नंबर टू, 1970 भोला चक्रवात। 1970 द ग्रेट भोला चक्रवात बांग्लादेश में आया था। हालांकि उस दौरान बांग्लादेश को ईस्ट पाकिस्तान कहा जाता था। बांग्लादेश की खाड़ी से उठे इस साइक्लोन ने पश्चिम बंगाल और बांग्लादेश में जमकर तबाही मचाई थी। उस दिन सबसे पहले तो 185 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चली और उसके बाद में जोरदार बारिश हुई। द ग्रेट भोला की वजह से बांग्लादेश में जबरदस्त बाढ़ आ गई थी और इसके अलावा उस दौरान बांग्लादेश से सटे समुद्र में 35 फीट ऊंची लहरें उठी, जिन्होंने बांग्लादेश के बड़े भूभाग को अपना निशाना बनाया। वहीं इस तूफान के चलते बांग्लादेश में लगभग पांच लाख लोगों की जानें गई थीं। इस साइक्लोन की वजह से कई गांव उजड़ गए और हजारों एकड़ की फसलें बर्बाद हो गई थीं। इसे भारत का अब तक का सबसे खतरनाक तूफान माना जाता है और आज भी यहाँ के बुजुर्ग इसकी याद आते ही दहशत में आ जाते हैं। Number three, ringing rocks. किसी पहाड़ से टकराने पर कोई आवाज आए, ऐसा आपने शायद ही कभी सुना होगा, मगर पेंसिल्वेनिया में ऐसे पत्थर हैं जो बजते हैं और इनसे म्यूजिक निकलता है और इसीलिए इस पहाड़ को रिंगिंग रॉक्स कहा जाता है। वहीं ये पहाड़ 128 एकड़ में फैले हुए हैं और ये बड़े-बड़े पत्थर एक खास मेटेलिक साउंड निकालते हैं। वहीं यहाँ के स्थानीय अमेरिकी इन्हें सालों से जानते हैं और इन्हें हथौड़े और पत्थरों से बजाते भी रहते हैं। जी हाँ, और इन पत्थरों से निकलने वाली साउंड किसी को भी भ्रम में डाल सकती है। कोई भी सोच में पड़ सकता है कि आखिरकार ये चल क्या रहा है, ये पहाड़ के पत्थर जो हैं ये वाकई में पहाड़ के पत्थर हैं या फिर म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स हैं। साइंटिस्ट और जियोलॉजिस्ट सालों से इन पर research कर रहे हैं, लेकिन इतने research के बाद भी ये पता नहीं लग पाया कि आखिरकार ये पहाड़ बजते क्यों हैं। Number four, blood falls. Antarctica के टेलर ग्लेशियर से बहते एक वाटरफॉल से ब्लड की तरह लाल पानी बहता है और इसी वजह से इस वाटरफॉल को ब्लड फॉल्स का नाम दिया गया। सदियों से इस झरने के पानी का रंग लाल है और जिस जगह पर यह झरना है वहां का टेम्परेचर हमेशा माइनस में रहता है, लेकिन झरना फिर भी बहता रहता है। वहीं माइनस में टेम्परेचर की वजह से यहाँ कोई भी नहीं आना चाहता है।
लेकिन पहली बार 1911 में ऑस्ट्रेलिया के जियोलॉजिस्ट ग्रिफिथ टेलर ने यहां आने की हिम्मत की और उन्होंने देखा कि यहां तो खूनी वाटरफॉल गिर रहा है। उन्हें लगा कि ये लाल रंग माइक्रोस्कोपिक रेड एल्गी की वजह से है, लेकिन आगे research में एल्गी वाली बात गलत साबित हुई और ये पता लगा कि इस पानी में आयरन ऑक्साइड की भरपूर मात्रा है। इसकी वजह से यहाँ पानी का रंग लाल हो जाता है। दरअसल पानी के अंदर आयरन ऑक्साइड होता है जो हवा के संपर्क में आकर पानी को लाल बना देता है। वहीं रिसर्चर्स का अनुमान है कि इस जगह बर्फ के नीचे आयरन एलिमेंट की अधिकता है जो पानी को लाल रंग देती है। ये वही रिएक्शन है जिसमें जंग लगने के कारण लोहे का रंग लाल हो जाता है। नंबर फाइव, दल्लोल। दल्लोल इथोपिया देश का वो जगह है जिसे पृथ्वी का सबसे गर्म स्थान कहा जाता है। इसके साथ साथ ये पृथ्वी का सबसे सूखी और सबसे नीचे वाली जगह भी है। वहीं इस जगह को डनाकल डिप्रेशन के नाम से जाना जाता है। ये एक ऐसी जगह है जहां धरती के अंदर भी आग लगी हुई है और आसमान से भी आग ही बरसती है, और इसीलिए लोग इस जगह को नरक का द्वार भी कहते हैं। दल्लाल एक खौलती हुई नमक से बनी हुई दुनिया है। यहाँ की एवरेज टेम्परेचर चौरानवे डिग्री फ़ारेनहाइट के ऊपर ही रहता है। दल्लोल खुद उबलते हुए गर्म झरनों से घिरा हुआ है, जिससे गर्म मिनरल्स और टॉक्सिक गैस के बुलबुले सतह पर आ जाते हैं। यहाँ आकर पृथ्वी के अंदर की आग बाहर निकल आती है और पिघला हुआ लावा यहाँ बड़े पैमाने पर फैला हुआ है। यहाँ बहुत सारे एक्टिव वॉल्केनोज भी हैं जो टेम्परेचर बढ़ाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं और यहाँ झरने फूटने के कारण कई बार आग की बारिश भी देखी गई है, जिस वजह से ये जगह काफी भयावह प्रतीत होती है। नंबर सिक्स, जमे हुए बुलबुले। कनाडा के अल्बर्टा में अब्राहम झील पर सर्दियों में शानदार लेकिन खतरनाक नजारा हमें देखने को मिलता है। इस झील में आपको जमे हुए बुलबुले देखने को मिलते हैं। यह घटना तब होती है जब मीथेन गैस पानी के नीचे फंस जाती है, जम जाती है और ये सुपर natural सीन बनाती है। दरअसल होता यह है कि झील के तले में जो बैक्टीरिया मौजूद होते हैं वो डेड ऑर्गेनिक मैटर होते हैं और इनसे बड़ी मात्रा में मीथेन गैस निकलती है जो बुलबुले की तरह बन जाते हैं और ऊपर की ओर आने लगते हैं। और जब ये ऊपर पहुंचते हैं तो ठंडे टेम्परेचर के संपर्क में आते हैं और जम जाते हैं। वहीं इतनी बड़ी मात्रा में फंसी मीथेन अत्याधिक ज्वलनशील होती है, जिसकी वजह से पास में जली हुई माचिस भी एक विशाल विस्फोटक का कारण बन सकती है। जी हाँ, इसके अलावा बड़ी मात्रा में गैस का होना यह दर्शाता है कि हम अपने ग्रह को कितना गर्म बना रहे हैं। Number seven, sky mirror. Sky mirror Malaysia के ससरान बीच कुआलालंपुर में देखने को मिलता है। इसका ये नाम इसके मिरर जैसे आकाश के रिफ्लेक्शन के नाम पर रखा गया। वहीं बेस्ट स्काई मिरर एक्सपीरियंस करने के लिए आपको थोड़ी सी प्लानिंग की आवश्यकता होती है, क्योंकि ये महीने में यानी कि 30 दिनों के चक्र के भीतर अमावस्या और पूर्णिमा को स्पष्ट रिफ्लेक्शन दिखाई देती है। ये प्राकृतिक घटना इसलिए होती है क्योंकि इन दो दिनों के दौरान हाई टाइड सबसे कम होता है और चिकनी रेत और न्यूनतम जल स्तर ऐसा अविश्वसनीय दृश्य बनाते हैं और इसीलिए इसे मिरर ऑफ द स्काई के रूप में भी जाना जाता है। Number eight, pink lake healer. कहते हैं कि पानी का कोई कलर नहीं होता है, लेकिन जरा एक बार यहां तो आकर देखो।
ये एक ऐसी झील है जिसका पानी गुलाबी रंग का है। ऑस्ट्रेलिया का हिलर लेक पूरी दुनिया में अपने गुलाबी पानी के लिए मशहूर है और इसीलिए इसे पिंक लेक या सलाइन लेक भी कहा जाता है। इस प्राकृतिक घटना की खोज 1802 में हुई थी। हालांकि काफी समय तक इस झील के पानी को खतरनाक माना जाता था। बाद में साइंटिस्ट ने इस झील के पानी का रंग गुलाबी होने की वजह से तलाशी ली तो पाया गया कि इस झील के पानी में काफी मात्रा में नमक, एल्गी और बैक्टीरिया है। इसमें नमक की मात्रा जब बढ़ जाती है तो इसका रंग जो है पिंक हो जाता है। इसके रंग बदलने के तीन और मेन कारण है और वो है कि यहाँ का हाई टेम्परेचर, सूरज की रोशनी और झील में जमा होने वाला बारिश का पानी। जी हाँ, इसके साथ ही एक्सपर्ट्स के अनुसार एल्गी और बैक्टीरिया होने के बावजूद भी इस झील का पानी इंसानों और जानवरों के लिए हार्मफुल नहीं है। इस वजह से काफी संख्या में लोग यहाँ पर स्विमिंग और बोटिंग का मजा लेने के लिए आते हैं। नंबर नाइन, सुनामी 2004। साल 2004 में इंडोनेशिया के नॉर्थन पार्ट में स्थित असेह के निकट 8.9 तीव्रता के भूकंप के साथ समुद्र के भीतर उठी सुनामी ने भारत सहित कई देशों में भारी तबाही मचाई थी। इंडियन ओशियन में अर्थक्वेक से पैदा हुई सुनामी में भारत के अंडमान निकोबार आइलैंड सहित तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश के कोस्टल एरिया बुरी तरह से प्रभावित हुए थे। करीबन 10,000 लोग मारे गए थे और 5,000 लोग तो लापता हो गए थे। इस दौरान इंडियन नेवी द्वारा एक कैंपेन चलाई गई थी, ऑपरेशन मदद। वहीं ऑपरेशन मदद के अलावा तीन और कैंपेन विदेशों के लिए भी चलाई गई थी। इस मिशन में बत्तीस शिप, सात एयरक्राफ्ट, बीस हेलीकॉप्टर पंद्रह दिन तक चलाए गए थे। इसके अलावा आर्मी की राहत कार्य में मदद ली गई थी और सत्रह डिस्ट्रिक्ट में चले ऑपरेशन मदद से लगभग एक लाख से ज्यादा लोगों को निकाला गया था। और पूरी दुनिया ने भूकंप और सुनामी से इतनी तबाही पिछले चालीस साल में कभी नहीं देखी थी। तो दोस्तों, आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आपको आज का हमारा वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें। और हाँ, comment में जरूर बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा। Thanks for watching.